2020 में Russia से Alexander घूमने आता है भारत में और उसके पास मात्र 90 दिन का Visa था। वो टूरिस्ट वीजा पर भारत घूमने आया था। मलेशिया से उसने फ्लाइट ली, कोची में वो लैंड हुआ और 90 दिन बाद उसको भारत से लौट जाना था। लेकिन असलियत यह है कि वो पिछले तीन सालों से भारत में ही है। 90 दिन के टूरिस्ट वीजा पर आया हुआ Alexander अवैध तरीके से यहां पर रह रहा था। मूल रूप से वो रूसी नागरिक है, आया मलेशिया से था और पकड़ा गया है Bihar के नालंदा से। Alexander के Alok Baba बनने की कहानी है ये। कैसे 90 दिनों के टूरिस्ट वीजा पर आया हुआ एक आदमी भारत में ही तीन साल से रह रहा था, बंगाल के पते पर आधार कार्ड भी बनवा लिया था और बंगाल में रहने के बाद वो अभी Bihar के नालंदा में आया था और नालंदा के मेडिटेशन सेंटर में वो 10 दिनों के लिए साधना करने आया था और उसी वक्त जब उससे उसके कागजात मांगे गए तब वो पकड़ा गया, क्योंकि उसके पास तो जाली कागजात थे। Visa पर उसने रफ लैंग्वेज में अपने से ही एडिट करके उस Visa को 2024 तक का वैलिड कर दिया था और जब इसकी जांच हुई तब मालूम पड़ा कि वो तो 90 दिनों के लिए 2020 में जनवरी महीने में आया था और उसके बाद ना तो उसने अपने Visa को एक्सटेंड करवाया और ना ही वो अपने देश लौटा। Alexander नाम है इस आदमी का, देखिए तस्वीर यहां पर, और ये मूल रूप से Russia का नागरिक है। ये आया था 29 जनवरी 2020 को और 29 जनवरी 2020 को ये मात्र 90 दिनों के टूरिस्ट वीजा पर आया था। अब टूरिस्ट वीजा तो 90 दिनों के बाद खत्म हो गया, लेकिन याद करिए कि 2020 में ही कोरोना आया था और कोरोना के चलते ये यहां पर फंस गया, जो कि ये बता रहा है। इसके बाद इसने अपने Visa को कभी एक्सटेंड नहीं करवाया और फिर भारत के अलग-अलग राज्यों में जाकर छुप-छुप कर रहने लगा। इसका अगला ठिकाना बनता है बंगाल और बंगाल में जाकर ये रहता है लंबे समय तक। वहीं पर आधार कार्ड फर्जी बनवाता है और फिर पूरे भारत में घूमने लगता है। अब आइए नालंदा के बात पर। नालंदा में 10 दिनों का एक साधना होने वाला था, मतलब कि मेडिटेशन सेंटर में जगह-जगह से लोग आकर मेडिटेशन करने वाले थे और वहीं पर रूस का ये Alexander जो Alok Baba है पहुंच गया और वहां पर जब ये पहुंचा तब वहां के अधिकारियों ने इससे इसका कागजात मांगा। कागजात मांगा गया ओरिजिनल वाला, लेकिन इसके पास तो कुछ था नहीं। इसने फोटोकॉपी दिया और फोटोकॉपी पर इसने अपने Visa का जो डेट था वो बढ़ा दिया था, जो 2024 कर दिया था। और 2024 करने के बाद जब उन लोगों ने इसकी चेकिंग की तब मालूम पड़ा कि Visa तो एक्सपायर्ड है, तीन साल पहले एक्सपायर्ड है और ये यहां पर पिछले तीन सालों से अवैध रूप से रह रहा था।
अधिकारियों के माथा एकदम ठनक गए एक तरीके से। उन्होंने नालंदा में पुलिस वालों को फोन किया, फिर पुलिस वाले आए, फिर बिहार आईबी के अफसर आए और उसको जब पूछताछ की गई उससे, तब उसने बताया कि वो 2020 में भारत में घूमने आया था, लेकिन कोरोना आ गया तो वो जा नहीं पाया और उसके बाद वो भारत में ही रहने लगा और अभी उसको कोर्ट में पेश कर दिया गया है, जेल भी भेज दिया गया है। तस्वीर देख लीजिए, एकदम बाबा की शक्ल में भगवा टी शर्ट पहना हुआ, माथे पर गंधे पर गमछी लिया हुआ, गले में रुद्राक्ष का माला टाइप का पहना हुआ, ताकि किसी को शक नहीं हो। और आम तौर पर जब कोई ऐसा पहन ओढ़ कर रहता है तो उससे लोग सवाल कम पूछते हैं, सोचते हैं कोई आध्यात्मिक आदमी होगा, कोई बाबा होगा, और बाबा से सवाल पूछने का प्रचलन हमारे यहाँ नहीं है। और इसी का फायदा रूस का नागरिक अलेक्जेंडर उठा रहा था, जो कथित तौर पर भारत में आलोक बाबा बनकर रह रहा था। 3 साल पहले जिसका वीजा एक्सपायर हो गया, वो अब यहां पर ढीठ बनकर रह रहा था। अपने डॉक्यूमेंट्स पर एडिट करके 2024 तक का वीजा वैलिड उसने खुद ही कर लिया था। उसको इस बात का डर ही नहीं था कि वो पकड़ा जाएगा। लेकिन नालंदा में जब वो मेडिटेशन सेंटर में गया तब उससे उसके कागजात मांगे गए और जब वो कागजात नहीं दे पाया असली वाले, तब लोगों को शक हुआ और जब सघन जांच हुई तब मालूम पड़ा कि उसके पास तो बंगाल का एक फर्जी आधार कार्ड भी है। आधार कार्ड भारत के लोग का बन सकता है, विदेश के मूल का लोगों का कभी नहीं, लेकिन उसने फर्जी तरीके से वो भी बनवा लिया था। उसके पास जो वीजा था वो 2020 का एक्सपायर्ड वीजा था और वो पिछले 3 साल से भारत के जगह-जगह जाकर घूम रहा था, अलग-अलग राज्यों में रह रहा था और पकड़ा नहीं रहा था। बहरहाल नालंदा पुलिस जांच करने के बाद उसको कोर्ट में पेश कर चुकी है, कोर्ट से उसको जेल भेज दिया गया है और अब जांच चल रही है कि आखिर वो यहां पर क्या कर रहा था, उसका मंसूबा क्या था, क्या वो कोई जासूस था या फिर इसके अलावा उसको कोई भारत में पसंद आ गया था या भारत में ही उसको रहना अच्छा लग रहा था। तमाम अलग-अलग चीजों पर, अलग-अलग पर्सपेक्टिव पर जांच हो रही है और जैसे ही जांच में कोई अपडेट आएगा हम आपको बताएंगे। आप जनता जंक्शन देखते रहिए। बहुत-बहुत धन्यवाद।